शेवाही मेरी पैचान शंकर सोने जा पैनल नमबर 26 शेवाही मेरी पैचान शंकर सोने जा पैनल नमबर 26 शेवाही मेरी पैचान शंकर सोने जा पैनल नमबर 26 क्या कालानी अब शिंदे घुट में जाने की तयारी में हैं आज दिन बर यही चर्चा उल्लास नगर शहर में होती रही उल्लास नगर राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं और पूरो नगर सेवकों की तरफ से पार्टी के सुप्रीमों शरत पवार जी के साथ एक बैठक हुई जाने इस बैठक में पूरो मंत्री जीतेंदर एहवार जी पूरो सांसत आनन्द परांचपै जी प्रदेश उपाद्यक्ष प्रमोध हिंदुराओ जी आमदार शशिकान शिंदे उल्लास नगर जिल्ला अद्यक्ष पंचम ओमी कालानी और उल्लास नगर के शहर के पूरो न अगर सिवग और पार्टी के प्रमुक पदधिकारी इस बैठक में उपस्तित रहे इस बैठक के फोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हुए जहां पताया गया कि शरत पवार जी के साथ आज हुई बैठक में उल्लास नगर मनपा के होने वाले चुनाओं को त्यारी कर रहे हैं अगये जानते हैं उल्लास नगर राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता कमलेश ने कम पार्टी की हुई इस बैठक के लिए क्या बता रही है जो बैठक हुए आधरनेय राष्टावधी कॉंग्रेस पक्ष के अध्यक्ष लोकोनेता अधरनेय शरत पवार जी के अध्यक्ष ताम है और जितंद्रावार जी के मारगदर्शन में आज पूरे ठाने के हडावा बैठक का नेयोजन किया गया था और जहां पर उलास्त नगर के जिल्ला अध्यक्षा पंचम कलानी जी के अध्यक्ष लाम है सभी नगरसेवक सेल अध्यक्ष और प्रमुक पतदिकारियों को आज वहाँ पर बुलाया गया था इस बैठक में और बैठक में हम सब शामिल हुए और शामिल होने के बाद में आधरनेय पवार साथ को 22 नग के प्रमुक है उन्होंने अपने बायरा दिया कि उनके सेल के किस तरीके से अपने शेत्रों में हर शेत्र में काम चल रहा है व्यापारियों के अध्यक्षों ने बताए कि व्यापारी को लास नगर ट्रेल क्या काम चल रहा है और हमने पूरी तरीके से आधरनेय पवार साब जितंदर अवाड existing को बताएं के हमने चुनाओ की पूरी त कि जी हमारी नहीं हो चुकों है और चुनाओ की तरीके पूरी थारीके से राष्ट वाधी कंग्रेस पाटीश पाटीट है 22 नगर सोगों के साथ में सबसे बड़ा पक्ष बनकर बना हुआ है और आने वाले कुछ नगर सेवक भी ओमी कलानी जी के संपर्क में है और आने वाले दिनों में वो भी राष्ट वादी कॉंग्रेस पार्टी में प्रवेश करने वाले है तो बात रहे गई कि पवार साब के जो आदेश्ट है कि चुनाओ की तयारी करना चालू कीजिए तो काम कर रहे हैं तो इन तीनों शेत्रों में किस तरीके से राष्ट वादी के आमधार चुन कर आएंगे आदर ने पवार साब ने प्रश्ण पूछा था उसके लिए हमने सबी लोगों ने बताए कि इस वार के पपू कलानी जी और और ओमी कलानी जी पंचम कलानी जी कलानी परिवार के तीन तीन साती राजनितियों में सक्री हो चुके हैं हमने बहुत अच्छे तरीके से काम किया तो राष्ट वादी कंग्रेस पर्ख्ष के तीनों विधान सबाओं में हमारे आमदार चुन कर आएंगे और वो भी हमने बताए कि मारल वरब कामबा जो तीनों गाओं तो तीनों गाओं भी हमारे पक्ष के और पाइटी के साथ में तो वह भी पवार साब को बताया गया और अच्छे तरीके से हम तैयारी कर रहें आधने आवार साब को ये साड़ावा वा बैठक में ये भी बताया कि जिस तरीके से 2002 में राष्टावदी कंग्रेस पर्ष के आज हमारे शारे में आदरनिय पपु कलानी जी है ओमी कलानी जी है और पंचम कलानी जी है हमने उनको सभी पदधीकारियों ने हमने पवार साब को बताया कि आने वाले मनपा चुनाओ के बाद राष्टवादी कंग्रेस बाइटी और पंचम कलानी के रूप में अगले हमारी कम हजार एक वोट से हम वहाँ पर चुनाव हारे थे और वो भी उनको बताया गया कि एक तरफ भारती जनता पार्टी साही पार्टी सीव सेना और रिपॉब्लिकन पार्टी आफ इंडिया ये सब लोगों ने मिलकर छेचे पार्टिया एकत्रिक हो गए और हमारे भी नगर से राजी की सरकार के दबाओं में आकर हमको छोड़कर चले गए डर और भय के लिए पर कालानी परिवार को देखकर लोगों ने विश्वास रखा राश्ट्रोधी कंग्रेस पार्टियार परिवार के उपर और हमको बहुत अच्छे वोट मिले और 40,000 के आगे हमको वोट मिल अच्छे तरीके से तीनों विधान सबाव पर हमारा आमदार होगा और साथी साथ में सभी जबसे ज़्यादा नगर सोग भी हमारे होंगे उसके लिए पवार साब को हमने बहुत अच्छे तरीके से बता है और पवार साब ने जो विश्वास रखकर पंचम कलानी जी को जि कलानी परिवार पर विश्वास रखकर हर लोगों ने अपने अपने इच्छा से घड़ी के निशान लगा कर लोगों ने दर्शाया है कि हम राष्टवादी के साथ में हम कलानी परिवार के साथ में है इस शहर का कोई परिवर्तन और बदलाव ला सकता है तो कलानी परिवा बचा सकता है इसलिए पवार साब को यह सब बातों के ओपर हमने ध्याना करशित करवाया उल्लास्ट लाइन बुलेटेन को सब्सक्राइब करें बैल आइकोन दबाए और देखिए उल्लास्ट लाइन बुलेटेन की निउस सबसे पहले आपके मोबाइल पर